हेलो स्टूडेंट्स, बेटा मैं Babita Rawat. Today's topic is admission of a partner और हमारा क्वेश्चन नंबर है 74। 73 तक हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। तो किसी को भी कोई प्रॉब्लम हो तो वो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, सॉरी कमेंट बॉक्स में वो मुझे कमेंट कर दें। और प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मेरा चैनल सब्सक्राइब करने के लिए बोलें, शेयर करें और आप खुद तो कर ही लें, ठीक है। ओके, अब हमारा चल रहा था हिडन goodwill वाला टॉपिक। देखो आपको क्वेश्चन को देखते ही पता लग जाएगा इसमें हिडन goodwill कैलकुलेट करनी है। जब भी goodwill नहीं गिवन हो और ये भी ना कहा हो partner कितनी goodwill लेके आया, तो समझ जाना वो goodwill हिडन goodwill है, आपको कैलकुलेट करनी ही पड़ेगी। और हिडन goodwill में क्या करते हैं आप, कौन से बेसिस पे, on the basis of new partners capital पे total capital of the firm calculate करते हैं। उसके बाद पुरानी जो भी जिसका जितना शेयर था, चाहे उसे वर्कमैन की वजह से प्रॉफिट हो रहा था चाहे लॉस हो रहा था, चाहे एडवर्टीज की वजह से उसको प्रॉफिट हो रहा था चाहे लॉस, मतलब जितना भी अब तक टोटल उसकी कैपिटल्स पे इफेक्ट पड़ा, पुरानों की तो विद इफेक्ट वाली और नए वाले की जो वो लेके आया है, इन सब का बैलेंसिंग फिगर से बैलेंस निकाल लेते हैं और फिर दोनों का डिफरेंस देखते हैं कि न्यू के बेसिस पे कितनी होनी चाहिए थी और ओल्ड मेरी है कितनी, तो जो दोनों का डिफरेंस है इसका मतलब वो क्या है, हिडन goodwill. फिर उसका जो नया partner आ रहा होता है उसका शेयर कैलकुलेट कर लेते हैं और हमारी हिडन goodwill की एंट्री कर लेते हैं, क्योंकि वो partner हिडन goodwill लेके नहीं आया होता इसलिए उसका करंट अकाउंट डेबिट करते हैं। बहुत सिंपल से लॉजिक हैं इसके, लेकिन बच्चे कंफ्यूज कहाँ होंगे, कैपिटल्स तो पुरानों की कैलकुलेट करनी ही है, लेकिन अगर किसी चीज़ की वजह से उसकी कैपिटल इंक्रीज़ हो रही है तो उस इम्पैक्ट को भी दिखाना है और डिक्रीज़ हो रही है तो उस इम्पैक्ट को भी दिखाना है। मतलब हमें कंक्लूजन निकालना है कि कैपिटल अब तक कैपिटल पे क्या इफेक्ट पड़ा है। प्लस हो रही है कोई चीज़ तो उसे प्लस कर देना है, माइनस हो रही है तो कोई चीज़ माइनस कर देना है। ओल्ड का हमें मतलब टोटल बैलेंसिंग फिगर से कैपिटल बैलेंस पहले कैलकुलेट कर लेना है, उसके बाद दोनों का डिफरेंस देखना है। जैसे देखो अब मैं बताती हूँ आप लोगों को, लेकिन प्लीज़ मेरे चैनल को बेटा सपोर्ट करें, तुम लोगों की मुझे बहुत ज़रूरत है, ठीक है। चलो क्वेश्चन करते हैं। अच्छा क्वेश्चन तो मैंने रीड किया नहीं, ध्यान से सुनना क्वेश्चन को। अब कह रहा है A B C are partners sharing profit and losses in the ratio of ये, मतलब ओल्ड रेशो दे रखा है। Their respective capitals are A 5 lakh, 4 lakh and 2 lakh. They decided to admit D into partnership and they new profit sharing ratio ये दे दिया। अब देखो जैसे उसका नहीं दिया ना, नया आया तो ये जो लास्ट वाला है वो नए का है, तो इसका मतलब नया कितने के लिए आया, वन बाय टेन के लिए। अगर वो वन बाय टेन के लिए वन लाख फिफ्टी थाउजेंड लेके आया है तो total capital of the firm कितनी होनी चाहिए थी, टेन बाय वन करोगे तो फिफ्टीन लाख हो जाएगी ना, रेसिप्रोकल कर देते हैं भाई। वन बाय टेन के लिए अगर वन लाख फिफ्टी थाउजेंड लाया तो टोटल कितनी होगी, इंटू में टेन बाय वन करोगे फिफ्टीन लाख हो जाएगी। फिर हो रहा है ये ये चीज़ें अवेलेबल थी जब एडमिशन हुआ, तो इनकी ट्रांजेक्शन करने के बाद जो इन तीनों की कैपिटल आई है वो और प्लस नए वाले की कैपिटल वो, इन चारों को ऐड करोगे और ऑन the basis of ये फिफ्टीन लाख में से माइनस कर दोगे तो इसका मतलब वो हिडन goodwill आ जाएगी। देखो वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व में तो हो गए कितने वन लाख और क्लेम में कितने हो गए वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। तो सीधा सीधा जब क्लेम ज़्यादा होता है तो रिवैल्यूएशन अकाउंट आ जाता है इन दोनों के बीच में, क्योंकि मुझे लॉस हो गया तो रिवैल्यूएशन डेबिट हो जाएगा। क्योंकि लॉस होता है तो पार्टनर्स की कैपिटल क्या होती है बेटा, डिक्रीज, और जब पार्टनर्स की कैपिटल डिक्रीज होती है तो वो डेबिट। तो इसकी एंट्री क्या हो जाएगी, पहले इसकी दो एंट्रियाँ होंगी, workman compensation reserve to workman compensation claim. One lakh का है और ट्वेंटी थाउजेंड, जब ज़्यादा क्लेम होता है इसका मतलब रिवैल्यूएशन ऊपर आ जाता है, तो क्या आ जाता है workman compensation reserve revaluation to workman compensation claim, ये एंट्री हो जाएगी इसकी। अब क्योंकि लॉस हो गया तो पार्टनर्स की कैपिटल कम हो जाएगी और कैपिटल का क्रेडिट बैलेंस होता है तो वो कम होती है तो डेबिट हो जाती है। तो A B C to revaluation कितना थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड से, इसका मतलब ट्वेंटी थाउजेंड से पार्टनर्स की कैपिटल कम हो गई। क्लियर। उसके बाद एडवर्टीजमेंट भी हमारी एक्सपेंसेस होते हैं, इसकी वजह से भी पार्टनर्स की कैपिटल कम होती है। तो क्या आता है A B C to advertisement suspense thirty thousand, old partner old ratio, old partner old ratio. मैंने बहुत बार अपनी वीडियोस में बता दिया है कि जो भी लाइबिलिटी वाली ट्रांजेक्शन्स होती हैं, इधर भी चाहे इधर भी, पुरानी लाइबिलिटीज़ में होती है ना ये workman compensation advertisement, old partner old ratio में ही लेके जाते हैं इसको। ज-, फिर कह रहा है कॉन्टीजेंसी रिजर्व, कोई सा भी रिजर्व हो ओल्ड पार्टनर ओल्ड रेशो में, ठीक है, क्योंकि रिजर्व की वजह से मेरी कैपिटल इंक्रीज होती है, जब मैं रिजर्व को राइट ऑफ करती हूँ तो मेरी कैपिटल इंक्रीज होती है, तो इसकी एंट्री क्या हो जाएगी, contingency reserve account debit to A to B to C old partner. मतलब इन पुरानी चीज़ों पे ना सिर्फ ओल्ड पार्टनर का ही हक होता है, ठीक है, ये हमारे हैं ओल्ड पार्टनर्स के, तो हम ही उसे अपने, अगर हमें लॉस हो रहा है तो हम अपनी कैपिटल को डेबिट कर लेंगे, अगर हमें प्रॉफिट हो रहा है अपनी कैपिटल को क्रेडिट कर लेंगे, लेकिन हम ओल्ड पार्टनर ही इसको अपनी कैपिटल्स में ट्रांसफ़र करेंगे, ठीक है। अब चलो करते हैं क्वेश्चन, ध्यान से सुनना क्या क्या कह रहा है वो। सबसे पहले हम करते हैं जैसे जैसे क्वेश्चन में कह रहा है A B C are partners six two three two one, ये है ओल्ड रेशो, एक बार देख लूँ कैमरे में, हाँ ठीक है, रेशो और न्यू रेशो क्या गिवन है इनका, three is to three is to three is to one, तो इसका मतलब वन बाय टेन किसका शेयर है, ये डी का शेयर है, है ना। और क्या कह रहा है, D brings one lakh fifty thousand for one by tenth share, clear है। तो total capital of new firm On the basis of of D's capital क्या होनी चाहिए थी कि जो वो लेके आया है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड उसका रेसिप्रोकल कर देते हैं टेन बाय वन, तो मतलब टोटल होनी चाहिए थी फिफ्टीन लाख। अब हमें अब हमें बेटा क्या चाहिए, फिफ्टीन लाख, एक मिनट, है ना। लेकिन अब हमें क्या करनी चाहिए, पुरानी कैपिटल कैलकुलेट करनी है। हम लेस क्या कर देते हैं उसमें से, net worth of of new firm's capital. अब ये नई फर्म हो गई ना, तो वो कहता है नेटवर्थ क्या होगी, क्या क्या आना है, ए की कैपिटल, बी की कैपिटल, सी की कैपिटल एंड डी की तो हमें पता ही है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। इन लेकिन ए की कैपिटल तो हमें पता है, लेकिन अभी इफेक्ट भी आया है क्योंकि वर्कमैन कंपनसेशन की वजह से उनकी कैपिटल कम हो रही है, एडवर्टीजमेंट की वजह से कम हो रही है, तो उनकी जर्नल एंट्रियाँ करेंगे तो हम फाइनल इम्पैक्ट लिखते हैं कि क्या रहा। इसका तो हमें पता है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड लाया है। तो देखो इनकी कैपिटल्स हैं कितनी, इसकी है फाइव लाख, इसकी है हमारी फोर लाख, इसकी है हमारी टू लाख। अब ये देख लें हम, अब ये देख लेंगे कि इनकी वजह, इनकी कैपिटल में क्या इम्पैक्ट आ रहा है, प्लस होगी या माइनस होगी, ये हम अभी कैलकुलेशन कर लेंगे। कैसे करेंगे वो हम हम जर्नल एंट्रियाँ करेंगे। पहले हम इसके लिए ना स्पेस छोड़ देते हैं और नेक्स्ट पेज पर जर्नल एंट्रियाँ कर लेते हैं। क्या क्या कह रहा था वो, वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व कह रहा था ना, तो ledger folio, debit amount, credit amount, particular ledger folio, debit amount दिख रहा है ना, और क्रेडिट अमाउंट। ओके, क्या कह रहा है, वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व। तो वर्कमैन हमेशा डेबिट होगा, workman compensation reserve always debit, और क्लेम ऑलवेज क्रेडिट होगा क्योंकि लाइबिलिटी को ख़त्म कर रहे हैं। क्लेम लाइबिलिटी हो गई कितने की, one lakh twenty thousand, liability increase हो गई है ना। और क्लेम मैंने जबकि रिजर्व मैंने किया कितना था, वन लाख का। अब यहाँ तो दिक्कत आ गई, हमें लॉस हो गया, लेकिन पार्टनरशिप में लॉस को लॉस ना लिख के क्या लिखते हैं, रिवैल्यूएशन अकाउंट। तो हम शो कर देंगे पहले कि हमारी लाइबिलिटी इंक्रीज हो गई है, इसलिए रिवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट हो जाएगा। कितने थाउजेंड से, ट्वेंटी थाउजेंड से। अब इस रिवैल्यूएशन का पार्टनर्स की कैपिटल पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, लॉस हो रहा था क्योंकि लॉस की वजह से पार्टनर्स की कैपिटल कम हो जाएगी। क्या आएगी एंट्री, कौन कौन थे partner, A's capital account, बीस कैपिटल अकाउंट। ये सारी चीज़ें बेटा पार्ट नए partner के आने से पहले ही बढ़ जाती है, इसलिए हमेशा ओल्ड partner ओल्ड रेशो में ही ले लेते हैं जो भी बैलेंस शीट में गिवन होता है। बस एक जर्न, जर्नल रिजर्व है, उसके लिए अगर do not disturb लिखा हुआ है तो वो किस में जाएगा, सेक्रीफाइसिंग और गेनिंग में, वरना हमेशा ओल्ड partner ओल्ड रेशो में। टू रिवैल्यूएशन अकाउंट कितना बेटा, ट्वेंटी थाउजेंड हो गया हमारा। ट्वेंटी थाउजेंड को ओल्ड partner ओल्ड में बांटेंगे अगर तो छः यहाँ पर आ जाएगा ट्वेल्व थाउजेंड और सिक्स थाउजेंड और टू थाउजेंड। क्लियर हो गया। इसका मतलब क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है, एक हमारी कैपिटल कम हो रही है रिवैल्यूएशन की, बारह छः और दो, तो मैं क्या कर दूँ, माइनस ट्वेल्व माइनस सिक्स और माइनस टू। यहाँ तक समझ में आ गया, ठीक है। अब नेक्स्ट एंट्री देखेंगे क्या हो रहा है। नेक्स्ट एंट्री में हमारा कह रहा है एडवर्टीजमेंट सस्पेंस, इसकी वजह से भी एक्सपेंसेस होते हैं, मेरी कैपिटल क्या होती है, कम होती है, तो हम क्या करेंगे एंट्री इसकी, फर्स्ट ये हो गई, सेकंड ये तो पता है हमें क्रेडिट होगी, सस्पेंस अकाउंट क्रेडिट हो गया, और उनकी कैपिटल कम होती है इसलिए डेबिट हो जाती है। जब भी कैपिटल कम होगी तो क्या होगा, पार्टनर्स की कैपिटल डेबिट हो जाएगी जब भी लॉस होगा। अभी एक्सपेंसेस हैं इनकी वजह से partner की कैपिटल कम हो जाएगी इसलिए डेबिट हो जाएगी, ओल्ड partner ओल्ड रेशो में, ठीक है। कितना था हमारा एडवर्टीजमेंट सस्पेंस है थर्टी थाउजेंड का। डेबिट लिखे ना लिखे क्रेडिट लिखे कुछ नहीं कर सकता, एडवर्टीजमेंट देखते ही समझ जाना हमेशा क्रेडिट होगा, इससे पार्टनर्स की कैपिटल कम होती है, ठीक है। डेबिट क्रेडिट देखना ही मत, इसने दे रखा है ना डेबिट, बच्चों को कंफ्यूज करने के लिए दे रखा है सिर्फ। सिक्स बाय टेन, तो यहाँ आ जाएगा अठारह हज़ार, बारह हज़ार और कितना, एक मिनट, यहाँ पर आएगा नाइन और ये आ जाएगा थ्री थाउजेंड, आ गया थर्टी थाउजेंड। अब इनकी वजह से भी कैपिटल कम हो रही है तो क्या कर देंगे, माइनस एटीन थाउजेंड, दूसरे की कितने से कम हो रही थी, नाइन थाउजेंड से, माइनस नाइन थाउजेंड और माइनस कितना, थ्री थाउजेंड, ठीक है। यहाँ तक पता लग गया हमें। उसके बाद लास्ट है कॉन्टीजेंसी रिजर्व। रिजर्व हमेशा कैपिटल को इंक्रीज़ करते हैं, ठीक है, क्योंकि हम जब बांटते हैं ना रिजर्व को अपनी कैपिटल में जब ट्रांसफ़र करते हैं तो कैपिटल इंक्रीज़ हो जाती है। हम रिजर्व अपने लिए बनाते हैं कि अगर लाइफ में कभी लॉस होगा तो हम क्या करेंगे, इस रिज़र्व को यूज़ कर लेंगे, लेकिन अगर वो यूज़ नहीं होता तो हम अपनी कैपिटल्स में ही उसे वापस ट्रांसफ़र कर लेते हैं, इसलिए कैपिटल क्रेडिट हो जाती है, बढ़ जाती है।
Contingency reserve account debit to old partner old ratio, A's capital account, B's capital account, C's capital account. ठीक है बेटा, कितना है हमारा रिजर्व है सिक्सटी थाउजेंड का, तो यहाँ पर आ जाएगा सिक्सटी थाउजेंड का ओल्ड partner old ratio में छत्तीस हज़ार अठारह और छः कम छः हज़ार, कितना हुआ छः छः बारह आठ बीस चार तीन चार पाँच छः, हाँ हो गया। ठीक है, तो इससे कैपिटल इंक्रीज हो रही थी इसलिए क्या कर देंगे, प्लस कर देंगे। कितना, थर्टी सिक्स थाउजेंड और एटीन थाउजेंड और सिक्स थाउजेंड। अब देखो अब हमें क्या करना है, बैलेंसिंग टोटल होनी चाहिए थी फिफ्टीन, है कितनी, इन दोनों का जो डिफरेंस है वो हिडन goodwill आ जाएगी। ठीक है, तो देखो कैलकुलेट कर लो, ये कितना होगा, ये हो गया थर्टी माइनस के और थर्टी सिक्स प्लस के, तो यहाँ पर आ जाएगा फाइव लाख सिक्स थाउजेंड। कितना आ जाएगा आप लोगों का यहाँ पर फाइव लाख सिक्स थाउजेंड, तो ये आ जाएगा बेटा आपका फाइव लाख सिक्स थाउजेंड। ठीक है, ये हो गए पंद्रह माइनस के और थ्री प्लस के, तो फोर लाख थ्री थाउजेंड और टू, ये हो गए five, two lakh one thousand. इन अब चारों को जब तुम प्लस कर लोगे चारों को, तो ये आ जाएगा आपका, हमारा आएगा twelve lakh sixteen sixty thousand. तो देखो अब दोनों का डिफरेंस देखो, फिफ्टीन लाख होनी चाहिए थी, आया कितना हमारा ट्वेल्व लाख सिक्सटी थाउजेंड। ये माइनस करने हैं इसमें से, ठीक है, थोड़ा स्पेस कम है, आप लोग करेक्टली कर लेना, वैसे समझ में आ रहा है अच्छे से। तो देखो क्या करोगे आप, ट्वेल्व लाख सिक्सटी थाउजेंड आ जाएगा, इन चारों को प्लस करेंगे, इसमें वन लाख फिफ्टी थाउजेंड भी अगर प्लस करोगे तो हाँ ठीक है, ट्वेल्व लाख सिक्सटी थाउजेंड यहाँ पर आ जाएगी आपकी total goodwill of the firm. Total goodwill of the firm दोनों का डिफरेंस होता है कितना, पंद्रह लाख होनी चाहिए थी, है कितनी अब तक कैपिटल, बारह लाख साठ हज़ार, इसका मतलब दो लाख चालीस हज़ार फर्म की कैपिटल आ गई, क्योंकि डी आया है तो डी शेयर ऑफ goodwill निकाल लेंगे। goodwill एक बटे दस है तो वन बाई टेन था ना डी का शेयर, ट्वेंटी फोर थाउजेंड, क्योंकि डी लेके नहीं आया तो ये चार एंट्रियाँ तो वो हो गई, ये मेन हमारी फाइनल एंट्री है। ठीक है, तो यहाँ पर ये क्योंकि लेके नहीं आया है, और सेक्रीफाइसिंग और गेनिंग भी देख लेते हैं, लेकिन कहीं कोई गेन तो नहीं कर रहा तो प्रॉब्लम हो जाएगी वरना।
एक मिनट यहीं पर एक पेज ले लेती हूँ और यहीं पर कर देती हूँ, क्योंकि जो partner नया आता है बेटा, अगर वो शेयर नहीं लेके आता तो उसका करंट अकाउंट डेबिट कर देते हैं और ओल्ड partner जो भी सेक्रीफाइस कर रहे थे उनको क्रेडिट। अगर कोई बाय चांस गेन कर रहा होता है तो उसको डेबिट। तो अब हमें नहीं पता ना यहाँ पर गेन तो नहीं कर रहा कहीं कोई, तो क्या करना पड़ेगा आपको, सेक्रीफाइसिंग और गेनिंग रेशो निकालना पड़ेगा। सेक्रीफाइसिंग और गेनिंग, बट फॉर्मूला किसको निकालोगे, लगाओगे आप, सेक्रीफाइसिंग रेशो का, ठीक है। कौन सा फॉर्मूला होता है, old ratio minus new ratio. Old कितना है आपका, ए का कैलकुलेट देख लेते हैं, सेक्रीफाइस तो नहीं कर रहा कहीं या गेन तो नहीं कर रहा, six by ten minus three by ten, क्योंकि डिनोमिनेटर सेम है तो ये आ जाएगा थ्री बाय टेन। बी देखते हैं, three by ten minus three by ten, भाई ये तो कट हो गया, नो प्रॉफिट नो गेन, मतलब ना ही सेक्रीफाइस ना ही गेन। उसके बाद C one by ten minus three by ten, तो माइनस टू बाई टेन आ गया। भाई ये तो गड़बड़ हो गई, क्योंकि अगर सेक्रीफाइसिंग का फॉर्मूला लगा रहे हो और माइनस की डिजिट है तो वो क्या है, गेन, और पॉजिटिव है तो सेक्रीफाइस, ठीक है, क्लियर। उसके बाद डी तो नया आता ही है, क्योंकि लेके नहीं आया तो करेगा तो गेन ही, लेकिन नेम क्या होगा उसका, current account, current account. Clear हो गया। अब हमें जब भी एक partner गेन कर जाता है तो मैंने अपना बताया, एक लॉजिक याद रखना कि हमें total goodwill of the firm चाहिए। क्या चाहिए, total goodwill of the firm, क्योंकि जो नया है जो गेन कर रहा है, सॉरी जो पुराना है जो गेन कर रहा है, तो हम उसका शेयर निकाल लेंगे किसमें से, टोटल goodwill में से। जो ये नहीं लेके आया वो इसका शेयर है, लेकिन हमें इसके कैलकुलेट करने के लिए क्या चाहिए, total goodwill of the firm, ठीक है। अब हमें यहाँ से एंट्री तो पता लग गई, क्या क्या है एंट्री, क्या हो सकती है, देखो डी का करंट अकाउंट डेबिट, एक मिनट बेटा, लेकिन इस वाले क्वेश्चन में देखो वो कह रहा था, जैसे और क्वेश्चंस में तो कह नहीं रहा था ना, वो अपना शेयर लेके आया। देखो लेकिन इसमें ना आप ध्यान से देखोगे तो कह रहा है कैपिटल लाया और उसका शेयर लाया goodwill इन कैश लेके आया, इसलिए उसका करंट ना डेबिट करके कौन सा डेबिट करोगे, प्रीमियम फॉर goodwill की एंट्री होगी, है ना। करंट ना डेबिट हो गए, क्या एंट्री होगी, प्रीमियम फॉर goodwill. इसकी दो एंट्री हो जाएंगी। फर्स्ट तो क्या क्या लेके आया है, कैपिटल और premium for goodwill, cash account debit to capital account और टू प्रीमियम फॉर goodwill.
प्रीमियम फॉर goodwill कितना लेके आया है बेटा वो? वन लाख फिफ्टी थाउजेंड तो वो कैश के लेके आया था, ये कैपिटल के, और ट्वेंटी फोर थाउजेंड वो प्रीमियम के लेके आया है, ये आ जाएगा one lakh seventy four thousand. ठीक है, उसके बाद प्रीमियम को ओल्ड partner जो सेक्रीफाइस कर रहा है वो क्रेडिट और जो नहीं कर रहा वो डेबिट, है ना। तो यहाँ पर एंट्री क्या हो जाएगी, प्रीमियम फॉर goodwill, क्योंकि बेटा ये करंट यहाँ नहीं आएगा इस कंडीशन में, क्योंकि ये किस में लेके आया, कैश। जब भी कैश में लेके आता है तो प्रीमियम फॉर goodwill आता है। तो यहाँ पर दूसरी एंट्री क्या हो जाएगी, प्रीमियम फॉर goodwill जो लेके आया है वो उसे सेक्रीफाइसिंग पार्टनर्स अपनी कैपिटल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। लेकिन सेक्रीफाइस कौन कौन कर रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ कौन कर रहा है सेक्रीफाइस, ए कर रहा है। सिर्फ सेक्रीफाइस कौन कर रहा है, ए। तो कितना लाया है वो, ट्वेंटी फोर थाउजेंड। एक तो ये कौन ले लेगा, ए, और सी भी गेन करेगा तो सी कहेगा भाई जितना मैं गेन करूँगा ना फ्यूचर में वो मैं आज ही तुझे दे देता हूँ अपनी कैपिटल में से। ठीक है, कितना है total capital of the firm, कितनी थी, two lakh forty thousand. Two lakh forty thousand का उसका शेयर देख लो एक बार, टू बाई टेन करोगे तो आप फोर्टी एट थाउजेंड आ जाएगा। ठीक है, और ये दोनों मिलके किसको दे देंगे, क्योंकि फ्यूचर में ये दोनों गेन करेंगे, किसको किसको दे देंगे, जो सेक्रीफाइस कर रहा है। सेक्रीफाइस कौन कर रहा है, ए। इन दोनों को प्लस करके लिख दो, वरना टोटल में से अगर आप ए का शेयर भी कैलकुलेट करोगे ना तो यही आएगा। देखो सेवेंटी टू, सेवेंटी टू ही आ रहा है। ठीक है, आगे समझ में। सिर्फ न्यू goodwill का ट्रीटमेंट सेक्रीफाइसिंग और गेनिंग रेशो में होता है, सेक्रीफाइसिंग और गेनिंग, क्योंकि हमें फर्म की goodwill नहीं दे रखी थी और कह रहा था कि कैश में लेके आया है, इसलिए हमें हिडन goodwill कैलकुलेट करनी पड़ी। अगर वो कह देता या तो फर्म की goodwill दे देता, या फिर वो कितना पार्ट लेके आया अपनी goodwill के लिए वो दे देता, तो हमें ये सारी कैलकुलेशन करने की कोई नीड नहीं होती। बट क्योंकि ना तो फर्म की goodwill दे रखी है और ना ही वो कितनी goodwill लेके आया है ये बता रखा है, सिर्फ क्या रखा है कैश में लेके आया, तो क्या करना पड़ेगा आपको, हिडन goodwill हंड्रेड परसेंट होगी इसका मतलब फर्म में, तो आप हिडन goodwill उस कंडीशन में कैलकुलेट कर लोगे। ठीक है, आ गया समझ में, ओके। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हटा देती हूँ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का, देखो ध्यान से, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, लिख लो पहले तो, इसमें वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूरे पूरे चांसेस हैं ऐसे क्वेश्चंस आने के एग्जाम्स में। ठीक है, देखो कह रहा Rajesh Ravi are partner sharing profit, ये their balance sheet ये है, क्रेडिटर है, आउटस्टैंडिंग लाइबिलिटी है, कैश है, स्टॉक है और प्रीपेड है, डेटर प्रोविजंस ये सब दे रखा है, और ये हमारा बैलेंस ब्रॉड डाउन वाली कैपिटल्स दे रखे हैं। और।